नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं OEX और MECC दोनों ही टीमों के बीच खेले जाने वाले आज के t10 मुकाबले को। सबसे पहले तो भाइयों, दोनों ही टीमों से जुड़ी हुई फाइनल अपडेट और फाइनल टीम के लिए आप TELEGRAM CHANNEL को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिलेगा, बड़ी आसानी से आप वहाँ से हमसे जुड़ जाएंगे। आप वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर पहली बार विजिट हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। भाइयों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा। तो शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे मैच प्रीव्यू के बारे में। टूर्नामेंट का ये सातवां और आठवां मुकाबला होने वाला है। भारतीय समय अनुसार शाम को साढ़े छः और साढ़े चार बजे से दोनों ही मुकाबले ये खेले जाने हैं। दोस्तों बात करें यदि वेन्यू के बारे में तो ब्रिक ब्रोक क्रिकेट ग्राउंड में सारे मैच टूर्नामेंट के खेले जाएंगे। आज का मुकाबला भी यहीं पर खेला जाना है। और ऐसे में यदि बात करें अपन पिच के बारे में तो एक बार फिर आपको बैलेंसिंग विकेट दिखने वाला है, क्योंकि ये विकेट एक आर्टिफिशियल विकेट होता है और दोस्तों मैट के ऊपर सारे मुकाबले कराए जाते हैं। यही कारण रहता है कि टॉस का कोई भी प्रभाव दोनों ही इनिंगों में देखने को नहीं मिलता है। दोनों ही इनिंगों में सेम सरफेस आपको देखने को मिलने वाला है। लेकिन दोस्तों बात करें जो अभी तक ट्रेंड चला हुआ आ रहा है, टॉस जीतने वाला कप्तान यहाँ पर बॉलिंग का फैसला ले रहा है। लेकिन आपको बता दें टूर्नामेंट में अभी तक चार मुकाबले खेले गए हैं। तीन मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने और एक मुकाबले बाद में यानी कि चेस करने वाली टीम ने जीता है और एवरेज स्कोर अभी तक 95 का चला हुआ आ रहा है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें, जब भी आप टीम सेलेक्ट कर रहे हैं वहां पर यदि आप दो प्लेयरों में फंसते हैं दोस्तों, एक बल्लेबाज और एक बॉलर है, तो ऐसे में आप बल्लेबाज के साथ जाइएगा, क्योंकि जो ये मुकाबले हो रहे हैं दोस्तों इसका ग्राउंड काफ़ी छोटा है। और t10 cricket जो होते थे उनसे भी छोटा ये ग्राउंड है। मतलब दोस्तों एजेस लगने पर छक्के यहाँ पर मिलते हैं, इसलिए आप सिर्फ और सिर्फ बल्लेबाजों के साथ अपनी टीम तैयार करिएगा। जब दोस्तों आप फंस रहे हैं कि हम बैट्समैन को लें या बॉलर्स को लें, तो ऐसे में आप बल्लेबाज के साथ अपनी टीम तैयार कर कर चल सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं और सबसे पहले अपन बात करेंगे OEX team के साथ में। OEX ने टूर्नामेंट में दो मुकाबले खेले हैं, एक मुकाबला जीता है और एक मुकाबले में हार मिली है। यदि इन बात करें इन दोनों ही मुकाबलों के स्कोर्स के बारे में, तो पहले मुकाबले में जो टूर्नामेंट का इनका पहला मुकाबला था, एक सौ इक्यावन रन इन्होंने बनाए सात विकेट के नुकसान पर, और सामने वाली टीम को पचपन रनों से बड़ी हार इन्होंने दी थी। वहीं अगले मुकाबले में सामने वाली टीम ने एक बार फिर छियानवे रन बनाए छः विकेट के नुकसान पर, और दोस्तों पच्चीस रन से ये टीम हार गई थी। यानी ओवरऑल देखें तो सामने वाली टीम के इन्होंने दोनों मुकाबलों में सोलह विकेट गिराए हैं, मतलब बॉलिंग इनकी ठीक ठाक रहने वाली है। और बल्लेबाजों की बात करें तो टॉप ऑर्डर के जो बल्लेबाज है दोस्तों हर बार वही स्कोर कर रहे हैं, तो इनका हमें इस, इस मैच में जो टीम बनाएंगे इसका हमें ध्यान रखकर चलना है। सबसे पहले बात करें दोस्तों ओपनर्स के बारे में, तो फैजल मोहम्मद लगातार टीम के लिए ओपन करेंगे। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का इन्हें थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस भी है। यदि बात करें अपन टी टेन क्रिकेट के बारे में तो लास्ट मुकाबले में छः रन बनाए हैं और दो ओवर फेंकने के बाद कोई विकेट नहीं मिला है, लेकिन इसके पहले वाले मुकाबले में ग्यारह रन बनाए हैं, दो ओवर फेंके हैं और तीन विकेट टीम के लिए निकाले हैं। सबसे अच्छी बात, ओपन लगातार कर रहे हैं, दो ओवर कवर कर रहे हैं, इसलिए आप किसी भी लीग में इन्हें कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। ओवरऑल बात करें इकतीस मैच खेले हैं, अठारह का इनका एवरेज है, सत्तावन नॉट आउट इनका हाईएस्ट स्कोर है। वहीं सत्रह मुकाबलों में सत्रह विकेट टीम के लिए निकाले हैं और पिछले दोनों मुकाबलों में दो ओवर कवर कर रहे हैं। दो बार दो मैच खेले हैं, एक बार ड्रीम टीम का हिस्सा रहे हैं और सेवेंटी सिक्स एवरेज पॉइंट के साथ अभी तक ये अपनी मैचेस खेल रहे हैं। वहीं दोस्तों बात करें इनके साथी के बारे में तो सोहेल कलीम लगातार इनके साथ ओपन कर रहे हैं, दोनों मुकाबलों में ओपन करने ये आए हैं। दोस्तों ये भी ऑलराउंडर प्लेयर हैं, पहले मुकाबले में तो इनको विकेट नहीं मिला है, लेकिन इसके बाद लास्ट मुकाबले में दो ओवर फेंकने के बाद तीन विकेट इन्होंने निकाल कर दिए हैं। पहले मुकाबले में साठ रन इन्होंने बनाए थे, यानी दोनों ही मुकाबलों में ड्रीम टीम के कैप्टन ये रहे थे। ओवरऑल भी बात करें दोस्तों तो सोलह मुकाबले खेल चुके हैं, उन्नीस का ही एवरेज है, लेकिन इस मैच इस टूर्नामेंट में साठ रन ये एक बार कर चुके हैं और साठ का ही इनका हाईएस्ट स्कोर रहा है। चौदह मैचों में बॉलिंग की है, चौदह मैचों में दोस्तों बॉलिंग की है, सोलह विकेट निकाले हैं तीस ओवर फेंकने के बाद, मतलब दो ओवर ये बॉलर भी कवर करने वाला है, यानी दोनों ही बल्लेबाज टॉप ऑर्डर के आराम से आप कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। बाकी दोस्तों बात करें राजा वकास अली के बारे में, टी ट्वेंटी का इंटरनेशनल एक्सपीरियंस ये भी रखते हैं, हालांकि कम मुकाबले खेले हैं लेकिन फिर भी दोस्तों सीनियर प्लेयर हैं। टी टेन क्रिकेट में तीस मुकाबले खेले हैं, चौदह के एवरेज से दोस्तों दो सौ बानवे रन इन्होंने बनाए हैं। उनतीस इनिंग में दोस्तों बॉलिंग की है, चवालीस ओवर फेंके हैं, पच्चीस विकेट टीम के लिए निकाले हैं। मतलब ये प्लेयर भी ऐसा है जो दो ओवर कवर करने वाला है। दोस्तों ये प्लेयर भी आप आसानी से किसी भी प्रकार की लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हैं। यदि बात करें दोनों मुकाबलों के बारे में तो लास्ट मुकाबले में अट्ठाईस और दोस्तों इसके पहले वाले मुकाबले में बारह रन बनाए हैं। दोनों ही मुकाबलों में दो दो ओवर कवर किए हैं और एक एक विकेट निकाल कर दिया है, यानी ऊपर से तीनों बल्लेबाज ऑलराउंडर हैं दोस्तों, टॉप ऑर्डर पर बैटिंग कर रहे हैं, तीनों ही इंपॉर्टेंट हैं। ग्रैंड लीग में आप आराम से इनको ट्राई कर कर चल सकते हैं। बात करें नंबर चार के बल्लेबाज मनप्रीत सिंह संधू के बारे में, दोस्तों ऑलराउंडर प्लेयर ये भी हैं, लेकिन दोनों मुकाबलों में एक एक ओवर कवर किए हैं और तीन विकेट दोनों मुकाबलों में निकाल कर दिए हैं और टोटल पंद्रह रन अभी तक ये बना चुके हैं, यानी ऊपर से चारों बल्लेबाज आपको सिलेक्ट करना है और चारों ही ऑलराउंडर है दोस्तों। तो ऐसे में ग्रैंड लीग में भी आपको इनको चारों प्लेयरों को alternate captain vice captain try कर कर चलना है। ये प्लेयर भी लगातार दोनों बार ड्रीम टीम का हिस्सा रहे हैं, सिक्सटी सेवन एवरेज पॉइंट के साथ अभी तक पॉइंट अर्न इन्होंने किए हैं। अब बात करें पांचवें नंबर के बल्लेबाज सैयद शाह के बारे में, दोस्तों ये भी ऑलराउंडर प्लेयर हैं, पिछले दोनों मुकाबले में दो दो ओवर कवर किए हैं, तीन विकेट निकाल कर दिए हैं, ग्यारह और सात रन इन्होंने दोनों मुकाबलों में बनाए हैं।
अब बात यह है कि ये पाँचवें नंबर पर बल्लेबाजी कर रहे हैं, इसलिए बैटिंग की ज़्यादा उम्मीद हम इनसे नहीं करेंगे क्योंकि टॉप फोर शानदार प्लेयर हैं। तो ऐसे में सिर्फ और सिर्फ बॉलिंग लिहाज से आप टीम में शामिल इनको कर कर चल सकते हैं। इसके पहले भी आप देख सकते हैं टूर्नामेंट के पहले भी जो तीन मुकाबले इन्होंने खेले हैं, तीनों मुकाबलों में एक एक विकेट निकाल कर दिया है। दोनों बार ड्रीम टीम का हिस्सा रहे हैं और पैंसठ के एवरेज पॉइंट अभी तक अर्न कर रहे हैं। यानी इन पांचों प्लेयरों को आपको सेफ टीम के तौर पर रखना है। Head to head small league में इन पांचों प्लेयरों को आप टीम में शामिल कर कर चलना है। अब बात करें सुल्तान दीवान अली के बारे में, छठवें सातवें नंबर पर आने वाले हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन में दोस्तों ये प्लेयर आपको दिखेगा, लेकिन हम सामने वाली टीम के विकेट कीपर को लेकर चल रहे हैं, इसलिए इस प्लेयर को हम अभी के लिए ड्रॉप कर कर चलने वाले हैं। दोस्तों बात करें फवाद सनवारी के बारे में, ये भी विकेट कीपिंग ऑप्शन में आपको दिखने वाले हैं। इनका भी बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे रहने वाला है, इसलिए हम सामने वाली टीम के विकेट कीपर को अपनी टीम में शामिल कर कर चलने वाले हैं। यदि दोस्तों देखते हैं सामने वाली टीम में अच्छा विकेट कीपर है, ऊपर खेलता है तो उसे ही टीम में लेंगे। बाकी दोस्तों अभी के लिए हम इस प्लेयर को भी ड्रॉप कर कर चलने वाले हैं। दोस्तों बात करेंगे अमीम मलिक जई के बारे में, तो पिछले दोनों मुकाबलों में एक एक ओवर फेंका है। दोस्तों अब देखते हैं इस प्लेयर को हम टीम में शामिल कर सकते हैं या नहीं कर सकते, क्योंकि सामने वाली टीम के प्लेयर यदि अच्छे बॉलिंग कर रहे हैं, दो दो ओवर कवर कर रहे हैं, तो उन्हीं को लेकर हम चलने वाले हैं। बाकी दोस्तों बात करें तो दोनों मुकाबलों में एक एक ओवर फेंके हैं, दो विकेट टीम के लिए निकाले हैं। बैटिंग की बात नहीं करेंगे क्योंकि काफ़ी नीचे बल्लेबाजी करने आते हैं और ओवरऑल ग्यारह मैचों में छब्बीस के एवरेज से अभी तक बैटिंग की है। दोस्तों देखा जाए बैटिंग ऑर्डर अभी के लिए काफ़ी नीचा है, तो अभी हम इन्हें छोड़कर चल रहे हैं। खास करके बॉलिंग एक ऑप्शन है, यहाँ पर हम इन्हें टीम में शामिल कर सकते हैं, बाकी बल्लेबाजी में हम सिलेक्ट इनको नहीं करेंगे। सामने वाली टीम के भी स्टेट देखोगे तो आपको क्लियर एकदम सब कुछ होने वाला है। अब बात करें शहजाद आलम नवे नंबर पर आ रहे हैं, ना बॉलिंग करते हैं ना बैटिंग करते हैं। दोस्तों इसके अलावा बात करें बशुल्ला आर्यन न दसवें नंबर पर आते हैं, ना बैटिंग ना बॉलिंग। ऐसा ही कुछ जाबरान खान के साथ रहने वाला है। मतलब टॉप टॉप ऑर्डर के सात से आठ प्लेयर ऐसे हैं जिनमें से दो विकेट कीपर भी हैं, इनके हिसाब से हम टीम तैयार कर कर चलने वाले हैं। बाकी कोई बेंच प्लेयर टीम में शामिल होता है तो इसकी जानकारी TELEGRAM CHANNEL पर आपको हम शेयर कर देंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक अवश्य करते चलिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करते चलिएगा। आगे बात आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे एमसीसी टीम के बारे में। दोनों मुकाबले खेले हैं, दोनों बार दोस्तों ये मुकाबला जीतने में कामयाब रहे हैं और दोनों ही मुकाबलों में 104, 118 यानी 100 प्लस का स्कोर किया है और सामने वाली टीम के टोटल 17 विकेट इन्होंने दोनों मुकाबलों में गिराए हैं। पहला मुकाबला छह विकेट से तो दूसरा मुकाबला इकतीस रन से जीता है, यानी जीत उन्होंने बड़ी बड़ी ली है। अब देखते हैं किस प्रकार से परफॉर्मेंस ये कर रहे हैं और कैसे कैसे बल्लेबाज, कौन से बल्लेबाज ऐसे हैं टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी करने आ रहे हैं। सबसे पहले बात करेंगे खुर्रम चीमा के बारे में। दोनों मुकाबलों में ठीक ठाक स्कोर किया है, लास्ट मुकाबले में शानदार बावन रनों की पारी इन्होंने खेली है। ओपन कर रहे हैं, अच्छा बल्लेबाज है इसलिए टीम में शामिल कर रहे हैं। हालांकि ओवरऑल चौदह का इनका एवरेज रहा है। यदि आप थोड़ा बहुत रिस्क लेना चाहते हैं तो इस पर रिस्क लेकर चल सकते हैं, लेकिन दोस्तों अभी के लिए हम टीम में सेलेक्ट इनको कर कर चल रहे हैं। इकसठ पॉइंट पचास का एवरेज पॉइंट इनका अभी तक रहा है। एक बार ड्रीम टीम में ये शामिल भी हो चुके हैं।
अब बात करें तजेंद्र सरान के बारे में दोस्तों, विकेट कीपरिंग सेक्शन हमें मिल गया है। विकेट कीपर बल्लेबाज यही हम अपनी टीम में शामिल कर कर चलने वाले हैं, क्योंकि दोनों मुकाबलों में 22 और 28 रन की पारी खेली है। सबसे अच्छी बात ओपन टीम के लिए कर रहे हैं, इसलिए दोस्तों हम इन्हें ही टीम में शामिल कर कर चलने वाले हैं। पचपन के एवरेज पॉइंट को अभी तक इन्होंने अर्न किए हैं, दोनों बार ड्रीम टीम का ये हिस्सा भी रहे हैं। ओवरऑल देखें तो दोस्तों सत्रह का एवरेज इनका रहा है, इसलिए टीम में शामिल भी हम इन्हें कर कर चल रहे हैं। बात करेंगे नंबर तीन के बल्लेबाज इकरामुल्ला नशीर के बारे में दोस्तों, ऑलराउंडर प्लेयर है, पहले मुकाबले में पैंतीस, लास्ट मुकाबले में नौ रन बनाए हैं। मतलब बल्लेबाजी में तो स्कोर कर कर दे ही रहे हैं और सबसे अच्छी बात दोनों मुकाबलों में पाँच विकेट टीम के लिए निकाले हैं। Best option captain vice captaincy का रहने वाला है। यानी ओवरऑल देखें तो अभी तक आपके सामने चार प्लेयर ऐसे मिल चुके हैं जो best option captain vice captaincy के अभी तक रहे हैं। बात करेंगे दोस्तों मियाँ खेल यार मोहम्मद के बारे में, चौथे नंबर और पाँचवें नंबर पर पिछले दोनों मुकाबलों में बल्लेबाजी करने आए हैं, बीस और अठारह रन की पारी खेली है दोस्तों। ओवरऑल ग्यारह का एवरेज है, दो बार ड्रीम टीम का हिस्सा रह चुके हैं, बयालीस के एवरेज पॉइंट को अर्न कर रहे हैं। अब देखते हैं दोस्तों कुछ बल्लेबाज टीम में शामिल हो पाते हैं या नहीं हो पाते। जब फाइनल टीम हम आपको TELEGRAM CHANNEL पर देंगे दोस्तों, वो हम आपके लिए बेस्ट टीम देने वाले हैं। अब बात करें दोस्तों अपने शेखुल्लाह के बारे में, तो दोनों मुकाबले में दो एक एक मतलब ओवर कवर किए हैं, तीन ओवर फेंके हैं, पांच विकेट टीम के लिए निकाले हैं। बैटिंग की दोस्तों पांच छठे नंबर पर आ रहे हैं, हालांकि इसको मौका पूरा मिलेगा, लेकिन फिर भी दो मुकाबलों में तीन ही रन इन्होंने बनाए हैं। टीम में आप इनको शामिल करके जरूर चल सकते हैं। सात मैच खेले हैं, सात विकेट टीम के लिए अभी तक निकाले हैं, दो मैच खेले हैं, ड्रीम टीम में एक बार शामिल हुए हैं, पचासी के एवरेज पॉइंट अभी तक अर्न कर कर चल रहे हैं। अब बात करें दोस्तों शेरजाद के बारे में, तो इस प्लेयर को आप जरूर टीम में शामिल करिएगा, क्योंकि दो दो ओवर दोनों मुकाबलों में शामिल किए हैं, दोनों दोनों मुकाबलों में दो दो ओवर उन्होंने कवर किए हैं, एक विकेट टीम के लिए निकाला है, तो अच्छा पिक है, आप टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। बाकी दोस्तों जो बॉलर डेथ ओवर्स में बॉलिंग कर रहा है ना, उसे ही शामिल करें, क्योंकि सामने वाली टीम हमेशा दोस्तों टॉप फोर अच्छे बल्लेबाज हैं, विकेट वो नहीं देंगे। तो अब बात करें मलिक जाई अनामुल्लाह के बारे में, तो पहले मुकाबले में बॉलिंग नहीं की है, लेकिन दूसरे मुकाबले में दो ओवर फेंके हैं, एक विकेट टीम के लिए निकाले हैं, तो अभी के लिए इसे ड्रॉप कर कर हम चल रहे हैं। तेजपाल सिंह को आप छोड़कर चलिएगा। इसके अलावा दोस्तों सिनवारी मुजीब को भी आप छोड़कर चलिएगा, क्योंकि सिर्फ बैटिंग कर रहे हैं और वो भी काफ़ी नीचे आने के बाद। अब बात कर रहे हैं अब्दुल रहमान जई इदरिस के बारे में, दोनों मुकाबले में दो दो ओवर कवर किए हैं दोस्तों। ये शुरुआत में बॉलिंग करता है, इसलिए इसके ऊपर आप रिस्क ले सकते हैं। स्ट्राइक बॉलर है दोस्तों, आप सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग में पिक करिएगा। हेड टू हेड लीगों में क्या है कि ये ओपन यानी स्ट्राइक बॉलिंग करेंगे और सामने वाली टीम आपने देख ही ली है कितनी मजबूत उनके शुरुआती टॉप ऑर्डर बल्लेबाज है, तो ऐसे में इनको विकेट मिलने के चांसेस और भी कम हो जाते हैं। तो इसको ड्रॉप कर कर आप थोड़ा बहुत रिस्क चाहते हैं तो इस पर आप लेकर चल सकते हैं। बाकी पंकज वर्मा ने एक ही मुकाबला खेला है, एक ओवर फेंका है, दो विकेट टीम के लिए निकाले हैं। बाकी ओवरऑल देखें दोस्तों तो हमको दस से ग्यारह प्लेयर अच्छे मिल चुके हैं। अब देखते हैं इनसे अच्छे यदि प्लेयर मिलते हैं तो उन्हें टीम में शामिल करेंगे, यानी फाइनल टीम जब हम बनाएंगे तो सेक्शन वाइज जब प्लेयर बढ़ जाएंगे तो टीम बनाना हमें और भी आसान हो जाएगा। बाकी फाइनल playing 11 आने के बाद दोस्तों जो बेंच प्लेयर्स टीम में शामिल होते हैं इसकी जानकारी हम TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड करा देंगे। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।